अगर आप इस एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करना चाहते हो तो एक बात ध्यान रखना, यहाँ पर आपको चार स्टेप कंप्लीट करने पड़ेंगे। पहले स्टेप में आपको यहाँ पर बेसिक सी इन्फॉर्मेशन डालनी है, दूसरे स्टेप में वर्क इन्फॉर्मेशन डालनी है और तीसरे स्टेप में कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, चौथे स्टेप में आइडेंटिटी वेरिफिकेशन और पाँचवें स्टेप में आपका बैंक डिटेल्स एंड छठवें स्टेप में आपका लोन आपके बैंक में आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं CIBIL की, तो अगर आपका CIBIL 230 है या फिर आपका CIBIL 200 है या फिर 250 है तब भी आपको यहाँ पर लोन मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि अगर आप बहुत बड़ा लोन अमाउंट लेना चाहते हो तो फिर लोन नहीं मिलेगा। यहाँ पर अगर आपको तीन हज़ार रुपये से लगा करके तीस हज़ार रुपये तक का लोन लेना है तो आप इस एप्लीकेशन को चूज़ कर सकते हो। लेकिन वीडियो कंप्लीट देखना, वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एप्लीकेशन रियल है कि fake है, एप्लीकेशन में कितना दम है, एप्लीकेशन किस RBI से रजिस्टर्ड है, ठीक है। तो यहाँ पर हम दोस्तों इस एप्लीकेशन के डाउनलोड के बारे में आपको दिखा देते हैं। तो इस एप्लीकेशन को मिनिमम एक हज़ार लोगों ने इंस्टॉल कर लिया है। अगर हम बात करें लॉन्चिंग डेट की तो जुलाई के महीने में ये एप्लीकेशन मार्केट में आया था। Surya Jyoti leasing and finance limited की तरफ से ये जो ऑफर बाय किया हुआ है, ठीक है। बाईस अगस्त अगस्त को इन लोगों ने अपने ऐप को अपडेट भी किया हुआ है। तो चलिए दोस्तों मैं इस ऐप को ओपन करके आपको दिखाता हूँ ये एप्लीकेशन किस प्रकार से काम करती है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर हम एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। एप्लीकेशन का नाम है Sathikash और यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हो कि तीन हज़ार रुपये से लगा करके तीस हज़ार रुपये तक का लोन आप ले सकते हो, इंस्टेंटली लोन मिलता है। लेकिन अभी यहाँ पर आप देख सकते हो एडिट फील्ड यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मतलब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हमने इस एप्लीकेशन से लोन अप्लाई किया है तो हमारा यहाँ पर जो है इस एप्लीकेशन ने रिजेक्ट किया है लोन। मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। इस एप्लीकेशन ने मेरा लोन रिजेक्ट किया है और मुझे टाइमिंग दिया है दस दिन का। दस दिन तेईस घंटे बाद मैं दोबारा से रीअप्लाई कर सकता हूँ इस लोन को और उसके बाद अगर मेरा लोन पास होता है तो यहाँ पर लोन मिल जाएगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। अब रिजेक्ट मेरा क्यों किया है, इसके पीछे रीज़न क्या है वो तो इन्होंने नहीं बताया है, बट रिजेक्ट कर दिया। अब रिजेक्ट करने के रीज़न कई प्रकार के हो सकते हैं, या तो दोस्तों मेरा जो प्रोफाइल है वो सही नहीं बैठता हो, या फिर मेरे एरिया में ये वर्क नहीं करती हो, कुछ भी रीज़न हो सकता है। लेकिन यहाँ पर रीज़न अभी मेरा कुछ नहीं बताया, रिजेक्ट मारा है और चौदह दिन का टाइमिंग, दस दिन का टाइमिंग यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है ना। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपको लोन लेना है तो लोन ले सकते हो, नहीं लेना है तो कोई बात नहीं, ठीक है। हमने इस एप्लीकेशन की रिसर्च की है, रिसर्च करने से पता चला है कि ये एप्लीकेशन RBI से रजिस्टर्ड नहीं है और ना ही कोई NBFC पार्टनर है। मतलब कि ये अनसिक्योर लोन एप्लीकेशन है। और यहाँ तक मैंने देखा है कि ये एप्लीकेशन सिर्फ सात दिन का लोन प्रोवाइड करवाता है और हाई इंटरेस्ट के साथ आपसे पैसे वसूलता है। सो मेरे भाई अभी देखो ये सिर्फ मैंने सुना है, बाकी अप्लाई मैंने करके देखा था लेकिन मेरा पास नहीं हुआ। अगर मेरा पास हो जाता तो डेफिनेटली मैं आपको बता देता कि ये कितने दिन का लोन एप्लीकेशन है, कैसे काम करता है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे दूँ कि देखो, अगर ये सेवन डे की एप्लीकेशन है तो आपको लोन नहीं लेना है। अगर ये आपको एडवांस में कोई पैसे मांगती है तो भी आपको लोन नहीं लेना है, क्योंकि ऐसे में आपके साथ फ्रॉड हो सकता है, ठीक है। अगर ये एप्लीकेशन सिर्फ आपको लोन देती है, वो भी तीस दिन का या फिर नब्बे दिन का, तो फिर आप ले सकते हैं, वो आप समझ सकते हो। लेकिन सात दिन का लोन एप्लीकेशन से लोन मत लेना, जो एडवांस में पैसे लेता है उससे भी लोन मत लेना, इस बात का आप ध्यान ज़रूर ज़रूर रखें, ठीक है। तो बस वीडियो में इतना ही रहेगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। कोई भी कंफ्यूजन अगर आपके मन में तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ लेना। Sathikash easy personal loan app आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। 3.1 की रेटिंग है इसकी। अगर हम रिव्यू की बात करें तो काफ़ी लोगों ने इसको 5 स्टार की रिव्यू दी है, काफ़ी लोगों ने इसको वन स्टार भी दिया हुआ है। सो गाइज, अब डिसाइड आपको करना है, अप्लाई आपको करना है, लेकिन जो भी करना सोच समझ के करना, थोड़ा सा रिसर्च कर लेना, उसके बाद ही अप्लाई करना। भाई मैं कुछ कह नहीं सकता क्योंकि मेरा लोन रिजेक्ट है ऑलरेडी, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।